नमस्कार and welcome to TechAffairs. मैं हूं सूरज और आज के इस लेक्चर में हम बात करेंगे अभी रिसेंटली DRDO द्वारा vertical launch short range surface to air missile का सफलतापूर्वक परीक्षण DRDO ने किया है। अब ऐसा नहीं है कि DRDO ने इसका परीक्षण पहली बार किया है, इसके कई सारे वर्जन हैं जिनका परीक्षण पहले भी कर, किया जा चुका है। और ये जो अभी रिसेंटली टेस्ट किया है VLSRSAM का DRDO ने, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। मैं आपको अभी बताऊंगा कि क्यों। क्योंकि देखिए ये जो VLSRSAM है ये स्पेशली जो हमारे Aircraft Carrier हैं उन्हें ये डिफेंड करेगा। तो आने वाले समय में जो हमारा INS_Vikramaditya है उसमें इसे इंस्टॉल किया जाएगा और ये बराक 1 को रिप्लेस करेगा। साथ ही अभी INS_Vikramaditya में बराक 8 जो है ऑलरेडी वर्किंग है, उसमें इंस्टॉल्ड है और वहाँ पे वो काम कर रहा है। साथ ही बराक 1 भी उसमें इंस्टॉल्ड है। लेकिन ये जो बराक 1 है इसकी पहली बात तो रेंज काफ़ी कम है, साथ ही ये अब थोड़ा आउटडेटेड हो चुका है, पुरानी technology हो गई है, जिस वजह से अब ये इसे रिप्लेस कर दिया जाएगा VLSRSAM से। तो यहाँ पर मैं आपसे जानना चाहूँगा कि ये जो बराक 1 है ये भारत ने किस कंट्री से परचेस किया था। तो आप यहाँ पर वीडियो को पॉज करके कमेंट सेक्शन में आप अपना आंसर लिखिए। साथ ही मैं बराक 8 के बारे में आपको बता देता हूँ। तो देखिए बराक 8 जो है भारत और इसराइल द्वारा मिलकर बनाया गया एक मिसाइल सिस्टम है जिसकी रेंज करीब 100 किलोमीटर से भी अधिक है और इसे अभी IndianNavy द्वारा यूज किया जा रहा है। और ये अभी रिसेंटली काफ़ी चर्चा में भी रहा था, तो I am sure आपको पता भी होगा इसके बारे में कि क्यों ये इतना चर्चा में था। इसे अभी रिसेंटली DRDO ने चांदीपुर के इंटीग्रेटेड टेस्ट ट्रेन से सफलतापूर्वक लॉन्च किया है। मैं चाहता हूं कि आप ये DRDO का एक वीडियो देखें ताकि आप समझ पाएँ प्रॉपरली कि ये आ, क्या है, किस तरीके से काम करता है।
Go. 3, 2, 1, now. Plus 1, plus 2 major taken off.
Pitch down confirm.
Alright, now अब देखिए, अभी आप सोच रहे होंगे कि ये जो मिसाइल सिस्टम है, ये जो मिसाइल है, इसने तो इस किसी टारगेट को हिट ही नहीं किया। तो ऐसा नहीं है, इसका टारगेट बेसिकली एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक पल्स थी जिसने जिसे इस मिसाइल ने प्रॉपरली हिट किया है, 100% इसने हिट किया है और ये सक्सेसफुल भी रहा है। तो अब हम बात कर लेते हैं इसके बारे में। तो देखिए ये एक त्वरित प्रक्रिया सतह से हवा में मार करने वाली मिसाइल है जिसे IndianNavy के लिए DRDO द्वारा स्वदेशी रूप से डिज़ाइन और डेवलप किया गया है, जिसका मुख्य उद्देश्य समुद्री स्किमिंग टारगेट सहित निकट सीमा पर विभिन्न हवाई खतरों को निष्क्रिय करना होगा। और इस मिसाइल की रेंज लगभग 50 किलोमीटर से अधिक है, करीब 50 से 60 किलोमीटर, 70 किलोमीटर तक की इसकी रेंज है। और टर्मिनल स्टेज में फाइबर ऑप्टिक गायरोस्कोप्स और एक्टिव रडार होमिंग के माध्यम से mid mid course inertial frame की सुविधा भी इसमें अवेलेबल है। साथ ही फ्यूचर के प्रक्षेपण हेतु आवश्यक कंट्रोल, कनस्तीकरण उड़ान वाहन और वेपन कंट्रोल सिस्टम के साथ वर्टिकल लॉन्चर यूनिट सहित सभी हथियार सिस्टम घटकों के इंटीग्रेट ऑपरेशन को मान्य करने के लिए इस प्रणाली का शुभारंभ किया गया है। इसके साथ ही IndianNavy के जहाज़ों से मिसाइल के भविष्य के प्रक्षेपण के लिए इन प्रणालियों का सफलतापूर्वक परीक्षण भी काफ़ी महत्वपूर्ण है, जो कि कर लिया गया है। तो यह हवाई खतरों के खिलाफ भारतीय नौसेना के जहाज़ों की रक्षा क्षमता को और बढ़ावा देगा। इसके साथ ही यह इंडियन जो सैनिक जहाज़ हैं उन पर हथियार प्रणालियों को एकीकरण का मार्ग भी प्रशस्त करेगा। सो, अब हम बात कर लेते हैं इसके डेवलपमेंट की। तो देखिए इसे DRDO यानी रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन की प्रमुख इकाइयों जैसे रक्षा अनुसंधान और विकास प्रयोगशाला DRDL तथा अनुसंधान केंद्र इमारत RCI और अनुसंधान एवं विकास प्रतिष्ठान आदि ने इस सिस्टम के विकास में अपना योगदान दिया है। DRDO के बारे में मैं आपको थोड़ा सा बताता हूँ। तो ये देखिए, भारत को एडवांस डिफेंस टेक्नोलॉजीज के साथ सशक्त बनाने के दृष्टिकोण के साथ रक्षा मंत्रालय की अनुसंधान एवं विकास शाखा है। इसकी स्थापना 1958 में रक्षा विज्ञान संगठन के साथ भारतीय सेना के तकनीकी विकास प्रतिष्ठान और तकनीकी विकास एवं उत्पादन निदेशालय के संयोजन से की गई थी। सो आई होप मैंने जितनी चीज़ें आपको बताई हैं प्रॉपर समझ में आई होंगी। VLSRSAM क्या है, ये किस तरीके से हमारे Aircraft Carrier को डिफेंड करेगा, आई होप आपको प्रॉपर समझ में आया होगा। लेकिन अगर आपका कोई डाउट है तो आप कमेंट के माध्यम से डिस्कस कर सकते हैं। साथ ही अगर आपको इस लेक्चर की पीडीएफ चाहिए, डिस्क्रिप्शन में जाइए, टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पर आपको इस लेक्चर की पीडीएफ मिल जाएगी। इसके साथ ही आप मुझसे कनेक्ट कर सकते हैं मेरे इंस्टाग्राम और ट्विटर हैंडल पर भी, जहाँ पर आपको इसी तरीके की मैं डेली बेसिस पर science एंड टेक की अपडेट प्रोवाइड करवाता रहता हूँ। और आप अपना फीडबैक देना ना भूलें, और अगर आपको वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक ज़रूर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching this, have a great day.